दोस्तों, हमारे गन्ने की जो सबसे बड़ी समस्या है इस समय, सबसे बड़ी बीमारी है, वो है रेड रोट। और ये रेड रोट बहुत गंभीर रूप लेती जा रही है और ये सबसे ज़्यादा जो आती है वो आती है सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी में, क्योंकि दोस्तों ये सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस एक ऐसी वैरायटी है, ये सबसे ज़्यादा पैदावार देती है, सबसे ज़्यादा रिकवरी देती है। तो हमारे किसानों को ज़्यादा पैदावार मिल जाती है, हमारे शुगर मिलों को ज़्यादा चीनी मिल जाती है, यानी कि इससे दोनों खुश थे। लेकिन इस समय इसमें समस्या आ गई है और रेड रोट फैलने के कारण सब दुखी हैं, सब परेशान हैं कि कौन सा गन्ना बोया जाए। अब दोस्तों एक साथ तो दूसरी वैरायटी का चयन कर नहीं सकते, क्योंकि जो दूसरी जो वैरायटी हैं या तो वो कम मात्रा में उपलब्ध हैं या फिर दूसरी जो वैरायटी हैं उनका ये पता नहीं क्या कितना उत्पादन मिलेगा और कौन सी एरिया में ये ज़्यादा सक्सेस होंगी। तो इस समस्या का समाधान क्या है, इसके बारे में आज बात करेंगे। और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो नीचे बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस कर लें, ताकि आपको जो आने वाले वीडियो है इनकी सूचना समय से मिल जाए। तो दोस्तों जो हमें सबसे पहला जो प्रयास करना है अपने गन्ने के रेड रोट से बचाने का, तो उसके बीज के चयन में तो सबसे पहले तो हमें ये प्रयास करना चाहिए कि जो वैरायटी रेड रोट से प्रदूषित ना हो, यानी कि इनमें रोग ना आता हो। जो रोग रहित वैरायटी हैं उनका ही चयन करें। हमने चैनल पर कई वैरायटियाँ दे रखी हैं जिनमें रेड रोट नहीं आता है, नई वैरायटी हैं। और दोस्तों यदि वैरायटियाँ मिलने में समस्या हो या फिर आप जीरो दो सौ अड़तीस को ही लगाना चाहते हैं तो ऐसी वैरायटी का चयन करें, यानी कि जो वैरायटी हमारी जीरो जीरो दो सौ अड़तीस है, जहाँ से आप बीज लेते हैं, जिस खेत से लेते हैं, चाहे अपने खेत से लेते हैं या कहीं से आप ख़रीदते हैं, तो उसमें इस बात से संतुष्ट हो लें कि उसमें जो पुरानी जो फसल है उसमें रेड रोट नहीं आया हो और स्वस्थ बीज लें। और एक काम और करें, बीज के टुकड़े करते समय उन्हें छांट लें। कभी-कभी चयन करते समय, बीज के टुकड़े करते समय जो जो गन्ने का जो जो निचला भाग होता है, इसी में ये रोग ज़्यादा आता है, क्योंकि ये जो रोग जड़ से ज़्यादा आता है। तो जब हम गन्ने को काटते हैं यहाँ से जड़ से, तो यहाँ रेड कलर का चमक जाता है। यदि ये चमक जाता है तो उस गन्ने को पूरी तरह हटा दें।
और दोस्तों जो स्वस्थ गन्ना है उसी का ही चयन करें और इतना भाग करीब डेढ़ से दो फीट आप जो जड़ का भाग है नीचे का, इसे आप हटा दें और बाकी जो ऊपर का भाग है गन्ने का, इसे ही आप बीज में चयन करें। और दोस्तों ये कोशिश करें या तो सिंगल बट के गन्ने बोए जाएं, टुकड़े बोए जाएं, या फिर टू बट के, यानी कि या तो एक आँख का टुकड़ा या दो आँख का टुकड़ा। क्योंकि दोस्तों इसमें जो सबसे बड़ा लाभ होता है वो ये होता है कि हमारा जो गन्ना है, जब हम इसका बीज शोधन करते हैं तो बीज शोधन में जो सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, ये जो गन्ने का जो टुकड़ा यहाँ से कटा हुआ भाग है, ये अंदर इसमें जो हमारी दवाई होती है, जो फंजीसाइड दवाई होती है, वो इसमें पहुँच जाती है, अंदर तक पहुँच जाती है। और जब जितना बड़ा टुकड़ा होगा तो वो दोनों सिरे पर रह जाएगी। और जो हमारा जो प्रकोप होता है इस बीमारी का, ये जो फंगस होती है इसका, ये इन्हीं भागों से ज़्यादा होता है, क्योंकि ये मिट्टी के संपर्क में आने से, मिट्टी में मान लो फंगस हैं, स्पोर्स हैं, तो यहाँ पर ये संपर्क करेंगे और इसके अंदर पहुंचकर ये रेड रोट पर, ये रेड रोट हमारे गन्ने में आ सकता है। तो हमें या तो सिंगल बट के टुकड़े बोने चाहिए या टू बट के, और इनका जो हमें बीज शोधन अवश्य करना चाहिए। बीज शोधन करने के पश्चात ही हमें अपने टुकड़ों को बोना चाहिए। और गन्ना बोने से पहले एक काम और कर लेना चाहिए कि हमें जो ट्राइकोडर्मा अपना आता है, उस ट्राइकोडर्मा को दो से तीन किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप मिट्टी में मिला दें। और दोस्तों मिट्टी में मिलाने से पहले इस ट्राइकोडर्मा को आप गोबर के खाद में मिलाकर, यानी कि गोबर का खाद अच्छा सड़ा गला होना चाहिए, और उस गोबर के खाद में इसे अच्छी प्रकार मिलाकर और छायादार स्थान पर इसका ढेर लगा देना चाहिए और उसे कभी-कभी हल्का पानी छिड़क के और उसे उसके ऊपर का भाग नीचे और नीचे का भाग यानी कि उल्टी पलटी फावड़े की सहायता से करना चाहिए और करीब पंद्रह दिन तक इसको छायादार स्थान पर रखना चाहिए, जिससे जो ट्राइकोडर्मा है हमारा उसकी ताकत बढ़ जाती है और वो हमारी जो ज़मीन की जो शोधन है वो अच्छा हो जाता है। और दोस्तों यदि हमें गन्ना जल्दी बोना है और हमारे पास टाइम ये नहीं है, हमने जुताई भी कर दी है, तो आप जो गन्ने की जो पक्षी हैं, गन्ने के जो टुकड़े हैं, इस पर भी ट्राइकोडर्मा युक्त गोबर के खाद को हम डाल सकते हैं और अपने गन्ने की बुवाई कर सकते हैं। और दोस्तों एक प्रयास और करना चाहिए कि हमें इसके साथ साथ, जैसे हम जीरो दो सौ अड़तीस बो रहे हैं, तो इसके साथ दूसरी वैरायटियों को भी आप बोएं। यदि आप तीन खेतों में आप गन्ना बोते हैं तो आप दो खेत में इसे बो सकते हैं और बीच में हम कोई दूसरी वैरायटी बो सकते हैं। कई वैरायटी चैनल पर हमने दे रखी हैं, आप उन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं। और यदि आपको कम मात्रा में मिलती है तो आप उसका बीज बढ़ा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये रेड रोट इस वैरायटी में आ गया है और ये जल्दी से जल्दी ये इसका प्रकोप और बढ़ सकता है।
ये जो दवाएं हैं, हमारे जो प्रयास हैं, ये पूर्ण रूप से इस समस्या का समाधान नहीं कर सकते, या तो ये इसका टाइम बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो हमारी जो बीमारी है जो पाँच साल में इस गन्ने को पूरी तरह समाप्त करेगी, इस वैरायटी को पूरी तरह नष्ट कर देगी, तो वो आगे बढ़ा सकती है, यानी कि इसकी जो समस्या है वो कम हो जाएगी और हम कुछ सालों तक इसका प्रयोग गन्ने में बुवाई में कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो इस रेड रोट की जो समस्या है इसको आप काफ़ी कर सक कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक लेकर फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।